बढ़ते हैं आगे मोतिहारी में शुक्रबार की शाम एक इट भठे की चिमनी में विस्फोट हो गया इसके बाद चिमनी का उपरी हिस्सा तूट कर वहां काम कर रहे मजदूरों पर आगिरा मलबे में 25 लोग दब गए हाथ से के फौरान बाद आसपास के लोगों ने मलबे से लोगों को निकालना शुरू किया जिसमें 9 लोगों की मौत हो गई 15 के करीब लोग घायल है जिन्हें अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराया गया है इनमें से कुछ की स्थिती गंभीर बनी हुई है ऐसे में मृत्कों की संख्या बढ़ने का अंदेशा बना हुआ है लोगों ने बताया कि चिम्नी में इस साल का पहला फूंक हुआ था जिसके लिए शक्रबार शाम को भोज का भी आयोजन किया गया था वहीं चिम्नी से धुआ निकलते ही वसफोट हुआ और चिम्नी का उपरी हिस्सा करीब 30-40 फिट का हिस्सा तूट कर नीचे आ गिरा जिससे नीचे बैठे लोग उसके मलवे में दब गए वहीं मोतिहारी में ऐसा हाद से को लेकर भी की मुख्यमंत्र नितीश कमार ने दुख व्यक्त किया है टूइट कर उन्होंने लिखा पूर्वी चंपारंड जुले के रामगडवा थाना शृत्र में इट भठे की चिम्नी फटने की घटना दुखद है मृत्कों के परिजानों के प्रती गहरी समवेदना है घायलों का समुचित इलाज कराने का नरदेश दिया है उनके शिग्र स्वस्थ होने की कामना है तो इस घटना में नौ लोगों की मौत हुई है कई लोग अभी घायल है जिनमें से कुछ के स्थिती गंभीर है पूरी घटना के बारे में जानकारी लेते हैं सहयोगी रंजीत हमारे साथ जुड़े हुए है रंजीत ये चिमनी में वसफोट नौ लोगों की मौत का कारण बना है कई लोग गंभीर रुप से घायल है पूरी जानकारी चाहेंगे इस घटना के बारे में हम बताते कि या रमगाणवाद थाने से तके निलगीरी की निलगीरी गाव में एक बड़ा आता हुआ है इत बाध्था में वहाँ पुजा और भोज भी हो रहा था उसी दर्मयान आवाँ जो बम्मा है उसमें आग लगाए गया आग लगाने के बाद बम्मा फटा फटा फटने के बाद वहाँ कुछ मज़़ूर थे जो जिनके देह पर बम्मा गिरा जिसमें नौगों की मोके पर मोथ हो गई लगबद दरजिनों लोग वहां बुरित तरह से जखनी हो गई जिनका इलाज रॉक्ष लोगों के इलाज रमगारवा पीसी में और कुछ लोगों को रॉक्षावल आस्पताल में हो रहा है लेकिन अबिस लोग लपता है जिनको निकालने क रंजीत मलवे में मतलब और भी लोग फ़से हो सकते हैं इसका किलियर कंफर्म किलियर में यो पर है लेकिन जो वहां है वहां देखने के बाद क्या अधिकारी की अधिकारी का क्या जानाता है उसके बाद इसकी पर कुछ ने तो रंजीत नजर बनाए रखें फिलालन तमाम अपडेट्स के लिए धन्यवाद